हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे CLASS4 HINDI grammar का चैप्टर नंबर सिक्स सर्वनाम। चित्रों के साथ लिखे वाक्यों को पढ़िए। यहाँ पर कुछ पिक्चर्स दी गई हैं, पिक्चर्स को हम हिंदी में चित्र कहते हैं। तो उनके साथ जो वाक्य लिखे हुए हैं हमें उनको पढ़ना है। तो आप पहला जो पिक्चर है वो देखिए, मुकेश मुकेश के दोस्त के साथ पतंग उड़ा रहा है, जो कि सुनने में आपको बहुत अजीब लगेगा, ठीक है। तो हम सर्वनाम किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं उसमें अभी आप देखिए सेकंड सेंटेंस में हमें बताया है, मुकेश अपने दोस्त के साथ पतंग उड़ा रहा है। तो मुकेश के हम एक ही लफ्ज़ को, एक ही वर्ड को दोबारा दोबारा से रिपीट नहीं करेंगे, उसकी जगह हम क्या यूज़ करेंगे, सर्वनाम। तो सर्वनाम क्या हुआ यहाँ पर, अपने। मुकेश अपने दोस्त के साथ पतंग उड़ा रहा है। राहुल ने राहुल के दोस्त को राहुल के घर खाने पर बुलाया। अब राहुल यहाँ बहुत बार आ रहा है तो हम एक ही वर्ड को बार बार रिपीट कर रहे हैं, तो उसकी जगह हम क्या करेंगे, यहाँ पर सर्वनाम का यूज़ करेंगे। राहुल ने अपने दोस्त को अपने घर खाने पर बुलाया। दिनेश ने दिनेश के स्कूल के मित्र को दिनेश की पुस्तकें दी। दिनेश ने अपने स्कूल के मित्र को अपनी पुस्तकें दी। बच्चों, चित्रों के साथ दिए गए दो तरह के वाक्यों को तुमने पढ़ा। पहले वाक्य पढ़ने में बड़े अटपटे लग रहे हैं क्योंकि एक ही शब्द का प्रयोग बार बार किया गया है, जैसे कि मैंने आपको बताया एक ही वर्ड जो है बार बार यूज़ हो रहा है। जबकि दूसरे वाक्य प्रभावशाली व सार्थक लग रहे हैं। सार्थक मीन्स बिल्कुल सही लगना, प्रभावशाली मतलब बहुत ज़्यादा इफेक्टिव लगना, तो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव और सही लग रहे हैं जो सेकंड वाले सेंटेंस हैं। दूसरे वाक्यों में संज्ञा शब्दों के स्थान पर अपने तथा अपनी शब्दों का प्रयोग किया गया है। संज्ञा शब्दों के स्थान पर प्रयोग होने वाले ये शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। तो बेसिकली आप जानते हो जो संज्ञा शब्द की जगह यूज़ होंगे होंगे वो क्या है हमारे सर्वनाम। जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा के स्थान पर होता है उन्हें हम क्या कहते हैं, सर्वनाम कहते हैं। ये है सर्वनाम की डेफिनेशन। मैं, वह, वे, तुम, आप, हम, हमारा, यह आदि सर्वनाम के उदाहरण हैं। मतलब ये इसके एग्जाम्पल हैं सर्वनाम के। सभी प्रकार की संज्ञाओं के लिए एक ही तरह के सर्वनाम का प्रयोग होने के कारण सर्वनाम को सबका नाम कहते हैं, क्योंकि एक ही, कई बार देखो आपने ऊपर अभी जो वर्ड्स पढ़े हैं इसमें दिनेश, इस यहाँ पे भी आपने अपने यूज़ किया, यहाँ पर अपनी यूज़ की, तो हम एक ही वर्ड्स को बार बार इस्तेमाल करते हैं, बार बार यूज़ करते हैं, तो इसलिए इसको हम सबका नाम भी कहते हैं सर्वनाम को। मैं पिताजी, मैं आज दफ्तर से जल्दी आऊँगा, ये कौन बोल रहा है, पिताजी बोल रहे हैं। तो मुझे भी आज देर हो जाएगी, माताजी ने क्या बोला कि मुझे भी आज देर हो जाएगी। चलने से पहले तुम, माताजी, माताजी ने बोला तुम मुझे पिताजी फ़ोन करना, मतलब पिताजी से बोला माताजी ने कि चलने से पहले मुझे फ़ोन करना। तो माताजी ने क्या बोला, मैं याद रखूँगी।
ऊपर दिए उदाहरण में तुमने देखा कि मैं तथा मुझे सर्वनाम का प्रयोग पिताजी व माताजी दोनों के लिए हुआ है, अर्थात पुल्लिंग और स्त्रीलिंग दोनों के लिए समान रूप से प्रयोग हुआ है। तो यहाँ पर जो यहाँ पर ये सेंटेंसेस के थ्रू क्या बताना चाह रहा है राइटर, ये बताना चाहता है कि जब आप मैं और मुझे जब यहाँ पर यूज़ कर रहे हो तो यहाँ स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों के लिए यूज़ कर रहे हो। यहाँ पर ऐसा नहीं होगा कि सर्वनाम में स्त्रीलिंग के लिए कोई और सर्वनाम आएगा और पुल्लिंग के लिए कोई और सर्वनाम आएगा, ऐसा नहीं होगा। तो सर्वनाम दोनों के लिए होगा, पुल्लिंग समान होंगे सर्वनाम के लिए, ठीक है। ऊपर दिए गए उदाहरण में तुमने देखा कि मैं तथा मुझे सर्वनाम का प्रयोग पिताजी व माताजी दोनों के लिए हुआ है, अर्थात पुल्लिंग और स्त्रीलिंग दोनों के लिए समान रूप से प्रयोग हुआ है, ठीक है, दोनों के लिए सेम यूज़ हुआ है। अब ध्यान दीजिए, वचन के कारण सर्वनाम शब्दों के रूप में परिवर्तन आता है। मैं होगा एक वचन में मैं, बहुवचन में हम, एक वचन में मेरा, बहुवचन में हमारा, मुझे, हमें, उसका, उनका। मतलब ये है कि वचन है क्योंकि तो सर्वनाम शब्दों में क्या आ जाएगा, बहुत चेंजेस आ जाएंगे। जब वचन आ जाए, एक वचन और बहुवचन आ जाएंगे तो उसमें सर्वनाम शब्दों में क्या आ जाएंगे, चेंजेस आ जाएंगे। अगर एक चीज़ के लिए यूज़ होगा मैं, मेरा, तेरा, तू, ये, मुझे, इसने, वह, ये सब यूज़ करेंगे हम। लेकिन जब बहुवचन मतलब बहुत सारे लोगों के लिए हम यूज़ करते हैं तो हम, हमारा, हमें, उनका, तुम्हें, तुम्हारा, इस तरीके से यूज़ करते हैं। तो इस बात का आपको याद रखना है। ऊपर दिए गए उदाहरणों से तुम यह समझ गए होंगे कि लिंग के आधार पर सर्वनाम के रूप में कोई परिवर्तन नहीं होता, जबकि वचन के आधार पर इनका रूप बदल जाता है। अब आपको दो बातें हमने यहाँ पर सिखाई हैं। हम चैप्टर पढ़ रहे हैं सर्वनाम। सर्वनाम का मतलब होता है जो संज्ञा की जगह यूज़ किए गए शब्द हैं उनको हम सर्वनाम कहते हैं। लेकिन जब हम लिंग की बात करेंगे, लिंग दो तरह के होते हैं जो हमने पहले चैप्टर्स में भी पढ़े हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। लेकिन जब हम सर्वनाम की बात करेंगे तो सर्वनाम पुल्लिंग के लिए भी और स्त्रीलिंग के स्त्रीलिंग के लिए भी सेम रहेगा। लेकिन अगर बात वचन की आ जाएगी, वचन में क्या होता है, एक वचन और बहुवचन, ठीक है। तो एक वचन के लिए जो सर्वनाम होगा वो अलग होगा और बहुवचन के लिए जो सर्वनाम होगा वो अलग होगा। तो इसमें बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा। एक वचन के लिए हम यूज़ करेंगे मैं, मेरा, तू, तेरा, ये, मुझे, ठीक है। लेकिन जब बहुवचन की बात आएगी तो हम, हमारा, तुम, तुम्हारा, इस तरीके से जो वर्ड्स हैं हम यूज़ करेंगे। अब कुछ आपको एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे बोलने वाले के लिए, अपने लिए हम क्या यूज़ करते हैं, मैं, मेरा, मुझे, मैंने, हम, हमारा। वाक्य देख लीजिए आप, मैं पत्र लिख रहा हूँ, मुझे एक पुस्तक चाहिए, ठीक है। अब मैं बोल रही हूँ तो मैं क्या कर रही हूँ, मैं अपने लिए मैं इसका इस्तेमाल कर रही हूँ, मैं सर्वनाम का यूज़ कर रही हूँ। लेकिन जो सुनने वाला है, सुनने वाला कौन है, आप लोग हैं सुनने वाले। तो आप लोग क्या कर रहे हो, आप लोग यूज़ करोगे तुम्हारा, तुमको, आप, तुम, ये सब क्या है, आप वर्ड्स यूज़ यूज़ करोगे मेरे लिए। तो वाक्य पर तुम कब आए, तुम्हारा नाम क्या है, ठीक है। तो इस तरीके से। अन्य तीसरे के लिए अगर कोई तीसरा है तो वो बाज़ार जा रहा है, उन्होंने खाना खा लिया, इस तरीके से हम किसी तीसरे व्यक्ति के लिए बात करते हैं।
निश्चित व्यक्ति और वस्तु के लिए, मतलब निश्चित मीन्स बिल्कुल कंफर्म हो हमारे लिए, हमें जब पता हो तब हम कौन से वर्ड्स यूज़ करते हैं, यह, वह, वे, उनका, उसका, यही, वही। तो इसके एग्जाम्पल है, वह कल आएगा, उसका नाम रवि है। हमें यहाँ पर कंफर्म पता है तो हम तब ये वाले वर्ड्स यूज़ करेंगे। लेकिन जब अनिश्चित व्यक्ति और वस्तु के लिए क्या होगा, अनिश्चित मीन्स कंफर्म नहीं है, हम हमें नहीं पता है कि क्या है, कौन है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, कोई, कुछ, किसी, दरवाजे पर कोई आया है, देखो सामने कुछ रखा है, हमें यहाँ पर कुछ पता नहीं है। अब दो वाक्यों को जोड़ने के लिए क्या करते हैं, जो सो, जैसा वैसा, जो चाहो सो पाओ, जैसा करो वैसा भरो। तो ये आपने कहावतें भी सुनी होंगी। तो ये हम जोड़ने के लिए जब यूज़ करते हैं तो इस तरीके के सर्वनाम का हम यूज़ करते हैं। प्रश्न पूछने के लिए कौन, क्या, जैसे दरवाजे पर कौन है, दूध में क्या गिर गया, तो इस तरीके से हम सर्वनाम का कई जगह पर यूज़ करते हैं। अब इसके अभ्यास प्रश्न देख लेते हैं। सर्वनाम का प्रयोग कहाँ किया जाता है? सर्वनाम का प्रयोग कहाँ किया जाता है? रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बोलने के लिए किया जाता है। सर्वनाम को सबका नाम क्यों कहा जाता है? सर्वनाम को सबका नाम क्यों कहा जाता है? सभी प्रकार की संज्ञाओं के लिए एक ही तरह का सर्वनाम जब इस्तेमाल होता है तो क्या करते हैं हम, उसको सबका नाम भी कहते हैं, सर्वनाम को सबका नाम भी कहते हैं। किस आधार पर वाक्य में सर्वनाम का रूप बदलता है? किस आधार पर? एक वचन और बहुवचन में क्या होता है, तो सर्वनाम का जो रूप है वो बदलता है। जैसे यहाँ पर आप इतने सारे एग्जाम्पल्स पढ़े हैं, प्रश्न पूछने के लिए कौन सा आएगा, दो वाक्यों को जोड़ने के लिए कौन सा आएगा, लेकिन जब हम लिंग की बात करेंगे तो लिंग में कोई भी चेंजेस नहीं आते हैं। सर्वनाम का प्रयोग किन रूपों में किया जाता है? सर्वनाम का प्रयोग किन किन रूपों में किया जाता है? या आपने सात रूप पढ़े हैं, ये यहाँ से अपने लिए, सुनने वाले के लिए, ठीक है, ये किन तरीके से आपने यूज़ किया है, ये सब क्या है, इन तरह से आप यूज़ कर सकते हैं सर्वनाम के रूपों को। रिक्त स्थानों में उचित सर्वनाम भरकर वाक्य पूरे कीजिए। अब आपको यहाँ पर सर्वनाम फिल करना है। रवि मुझे यह पुस्तक दे दो। मैं कल तुम्हें पुस्तक ला दूंगा। माँ मैं स्कूल जा रहा हूँ। क्या तुमने पानी की बोतल ले ली? पिताजी आपने खाना खा लिया? मुझे भी भूख लग रही है। मैं खा चुका हूँ, तुम भी खा लो। रंगीन संज्ञा शब्दों के स्थान पर उचित सर्वनाम शब्द चुनिए। अध्यापिका ने अध्यापिका की कक्षा में बच्चों को कहानी सुनाई। अध्यापिका ने अपनी कक्षा में बच्चों को कहानी सुनाई। राजीव और उसके दोस्त ने शाम को पतंग उड़ाई। महेश और उसका दोस्त बाजार गए हैं। करण सो गया लेकिन उसके मित्र पढ़ रहे हैं। भावना ने अपने लिए एक सुंदर फ्रॉक खरीदी।
अब यहाँ पर देखिए, उचित सर्वनाम शब्दों के रिक्त से रिक्त स्थान भरने हैं आपको। आप दिल्ली से कब आए? तुम क्या खा रहे हो? मेरी पुस्तक लौटा दो। रवि अपने घर लौट गया। तुम्हारा घर कहाँ है? सर्वनाम शब्द प्रयोग करते हुए वाक्य लिखने हैं, मुझे पढ़ना है। स्वयं, अपना काम स्वयं करो। तुम्हारा नाम क्या है? उनका घर कहाँ है? उन्होंने खाना खा लिया। तो इस तरीके से आप ये एक्सरसाइज कर सकते हैं, करवा सकते हैं। और ये एक और आपको एक्सरसाइज दे रखी है, नीचे दी गई पंक्तियों में आए सर्वनाम शब्दों को रेखांकित कीजिए। तो ये वाली एक्सरसाइज आप खुद से करेंगे। अगर आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आ गया है तो इस एक्सरसाइज को आप खुद से करिएगा। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है फिर आप मुझे बताइए, मैं इसको ज़रूर करवाऊंगी। फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.